Dear students, myself c.p.saini, assistant professor in chemistry, government college Sujangarh. हम बीएससी पार्ट फाइनल में संक्रमण धातु संकुलों के बारे में अध्ययन कर रहे थे, जिसमें हमने धातु लिगेंड बॉन्डिंग, धातुओं की थर्मोडायनेमिक और काइनेटिक स्टेबिलिटी के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, organometallic compounds और organometallic chemistry. तो सबसे पहले तो देखें organometallic compounds की डेफिनेशन क्या होगी या organometallic compounds क्या होते हैं। बहुत बार इसकी डेफिनेशन के बारे में पूछ लिया जाता है और इसकी डेफिनेशन कंफ्यूजिंग भी करती है, तो उसको डिटेल से मैं यहाँ समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, तो इसको अच्छे से सुनेंगे। तो ऐसे यौगिक जिनमें धातु कार्बन बंध हो, अर्थात सीधा मेटल कार्बन से जुड़ा हुआ हो, कार्बधात्विक यौगिक या organometallic compound कहलाते हैं। सीधी सी फर्स्ट तो क्या समझेंगे हम कि जिनमें कार्बन और सीधा मेटल के बीच में बॉन्ड बना हुआ हो। जैसे इसके एग्जाम्पल लिखिए, सी टू एच फाइव का whole four P B tetra ethyl lead, C two H five का whole twice Z N di ethyl zinc और R M G X. Are की जगह कोई भी एल्किल ग्रुप हो सकता है, methyl, ethyl, propyl, alkyl magnesium halide जिसे बोल देंगे। तो इनमें सीधा कार्बन और धातु के बीच में बंध बना हुआ है, तो इनको कार्बधात्विक यौगिक कहते हैं। पर यह डेफिनेशन पढ़ने के बाद हमारे पास समस्या आई कि धातु कार्बोनिल, धातु कार्बोनिल होते हैं जिनमें मेटल और सीओ कार्बोनिल समूह के बीच में सीधा बंध बना हुआ हो। तो इस डेफिनेशन के आधार पर इनमें भी धातु और कार्बन के बीच बंध बना हुआ है, तो धातु कार्बोनिल में कार्बन धातु बंध पाया जाता है, परंतु कार्बधात्विक यौगिक नहीं होते हैं। तो इस आधार पर क्या बताया गया कि ऐसे यौगिक, इस परिभाषा में चेंज किया गया क्योंकि फर्स्ट वाली डेफिनेशन से इसमें मेटल कार्बोनिल भी शामिल हो गए। तो फिर परिभाषा में क्या चेंज किया, देखें, ऐसे यौगिक जिनमें कार्बनिक समूह है धातु परमाणु के साथ जुड़ा रहता है, कार्बधात्विक यौगिक कहलाते हैं। क्या नाम दे दिया, कार्बनिक समूह। तो सी ओ कार्बनिक समूह न होकर क्या है, अकार्बनिक, अर्थात ये इनऑर्गेनिक ग्रुप है, इसलिए मेटल कार्बोनिल इस श्रेणी से अलग हो जाते हैं। तो ऐसे यौगिक जिनमें कार्बनिक समूह धातु परमाणु के साथ जुड़ा रहता है, कार्बधात्विक यौगिक कहलाते हैं। इस परिभाषा के आधार पर धातु कार्बोनिल इस श्रेणी में सम्मिलित नहीं होते। क्यों? क्योंकि सीओ समूह कार्बनिक समूह नहीं होता है।
परंतु धातु एल्कोक्साइड में धातु परमाणु कार्बनिक समूह से जुड़ा रहता है, अतः कार्ब धात्विक में शामिल हो सकते हैं। अब इसमें क्या आ जाएंगे, मेटल एल्कोक्साइड इसमें शामिल हो सकते हैं। तो इसके ध्यान में रखते हुए कार्बनिक कार्बधात्विक यौगिकों की वर्तमान में दूसरी डेफिनेशन दी गई, अर्थात इसको भी चेंज किया गया। क्या चेंज किया गया इसमें कि ऐसे यौगिक जिनमें कार्बन अपने से कम ऋण विद्युती अर्थात इलेक्ट्रोनेगेटिव या इलेक्ट्रोपॉजिटिव, अपने से कम ऋण विद्युती बोलते हैं या अर्थात उसकी विद्युत ऋणता कार्बन से क्या हो, कम हो, या वो क्या हो, इलेक्ट्रोपॉजिटिव, एक्सेप्ट क्या, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के अलावा हाइड्रोजन नहीं हो, तत्व के परमाणु के साथ सीधे जुड़े रहते हैं, कार्बधात्विक यौगिक कहलाते हैं। अर्थात कार्बन या तो अपने से कम इलेक्ट्रोनेगेटिव से या दूसरे वो में बोले कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल से जुड़ा जुड़ा हो, कार्बधात्विक यौगिक कहलाते हैं। तो इस परिभाषा के अनुसार अब जैसे ये परिभाषा दी गई तो इस परिभाषा से क्या हुआ कि इस परिभाषा के अनुसार इस सीमा में, किस सीमा में, कार्बधात्विक यौगिकों में धातु साइनाइड, धातु साइनाइड होंगे मेटल और सीएन के बीच बॉन्ड बना हुआ, धातु साइनाइड एवं धातु कार्बोनेट एम और CO3 carbonate समूह के बीच बनाओ तो ये एम कितने जुड़े होंगे, दो, एम टू सी ओ थ्री। तो इस परिभाषा के आधार पर इसमें मेटल साइनाइड एवं धातु कार्बोनेट आ जाते हैं, परंतु ये भी organometallic कंपाउंड नहीं होते हैं। परंतु इन यौगिकों में अर्थात साइनाइड व कार्बोनेट में विशिष्ट गुण, विशिष्ट गुण कौन से, जो organometallic में होते हैं वो इनमें नहीं पाए जाते हैं, इस कारण इन्हें कार्बधात्विक यौगिकों में शामिल नहीं करते। इसके बाद में क्या किया गया, कार्बधात्विक के विशिष्ट गुण के कारण इसमें क्या नेचर होती है, कौन से स्पेसिफिक करेक्टर पाए जाते हैं जो धातु साइनाइड और धातु कार्बोनेट में नहीं होते हैं, वो बताए गए। तो देखो वो क्या होंगे कि कार्बधात्विक के विशिष्ट गुण किस तरह से आते हैं कि इनमें सहसंयोजक बंध या जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है वो कार्बन व उससे कम विद्युत ऋणी या विद्युत धनी के मध्य होने के कारण कार्बन पर तो क्या आएगा, पार्शियली नेगेटिव चार्ज, और जो मेटल जुड़ा हुआ है उसके ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न हो जाता है।
अतः इलेक्ट्रॉन न्यून कार्बन परमाणु वाले कार्बनिक पदार्थों के साथ क्रिया करके ये कार्बन कार्बन बंध बनाते हैं। अर्थात दूसरा ऐसा पार्ट हो जिसमें कार्बन पॉजिटिव हो, उसके साथ ये क्रिया करके कार्बन कार्बन बंध बना लेते हैं। तो इस तरह की प्रॉपर्टी मेटल साइनाइड व मेटल कार्बोनेट में नहीं होती है। तो इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है कि ऐसे यौगिक जिनमें कार्बन परमाणु अपने से कम विद्युत ऋणी या विद्युत धनी तत्व के परमाणुओं के साथ सीधे जुड़े रहते हैं, कार्ब धात्विक यौगिक कहलाते हैं। देखो इसकी प्रॉपर्टीज को एक रिएक्शन के रूप में भी रिप्रेजेंट किया है। यह है ethyl lithium C S three C S two L I. तो सी एस टू के कार्बन पर क्या है, पार्शियली नेगेटिव, और लिथियम पर क्या है, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज। जैसे इसकी रिएक्शन एलिल ब्रोमाइड से करवा रहे हैं, बी आर पर पार्शियली नेगेटिव और कार्बन पर क्या है, पार्शियली पॉजिटिव, तो ये एलाइल ग्रुप और organometallic कंपाउंड का एथिल ग्रुप आपस में जुड़ जाते हैं और नए प्रोडक्ट का निर्माण करते हैं। सेकेंड रिएक्शन लिख सकते हैं। देखो ये एथिल लिथियम और उसके रिएक्शन कार्बोनिल कंपाउंड से, कार्बोनिल कंपाउंड में लेकर चल रहे हैं एसीटोन। तो कार्बोनिल कंपाउंड में बॉन्ड क्या रहता है, पोलर। बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जैसे ही ऑक्सीजन की तरफ आते हैं, ऑक्सीजन पर आएगा नेगेटिव चार्ज, कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज। तो कार्बन के पॉजिटिव चार्ज के साथ कौन जुड़ जाएगा, एथिल ग्रुप, जैसे, और ऑक्सीजन के साथ एल आई। जैसे इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो एल्कोहल का फॉर्मेशन होगा। इस तरह से ये प्रॉपर्टी organometallic compounds शो करते हैं जो मेटल साइनाइड और मेटल कार्बोनेट में नहीं पाई जाती है। इस तरह से हम organometallic कंपाउंड की कंप्लीट डेफिनेशन देते हैं, अर्थात इसको डिटेल से स्पष्ट किया जाता है। नेक्स्ट है इनके Nomenclature या नामकरण किस तरह से करें। तो कार्बधात्विक यौगिकों का नामकरण अलग-अलग रूल्स के आधार पे किया जाता है कि किस टाइप का organometallic कंपाउंड हमें दिया हुआ है, उसी के आधार पर इसका नामकरण किया जाता है। तो देखो सबसे पहला है कि पहले क्या कोई भी organometallic कंपाउंड हमें दे रखा हो तो पहले कार्बनिक समूह का नाम लिखेंगे, उसके अंदर कौन सा कार्बनिक समूह है सबसे पहले उसका नाम लिखते हैं, उसके बाद में धातु का नाम लिखा जाता है। और कार्बनिक मूलक और धातु के नाम के बीच में कोई भी स्पेस या गैप नहीं रखा जाता, उसे साथ में जोड़कर ही लिखते हैं। For example C S three L I, तो कार्बनिक पार्ट तो क्या हो गया, मेथिल, और मेटल या धातु कौन सा है, लिथियम, तो इसका नाम होगा मेथिल लिथियम।
C six H five L I, यहाँ पर ऑर्गेनिक ग्रुप क्या हो गया, C six H five phenyl और एल आई लिथियम, तो इसका नाम फेनिल लिथियम। इस तरह से पहले कार्बनिक का नाम और फिर धातु का नाम और दोनों को जोड़कर लिख देते हैं। सेकंड है, यदि एक से अधिक समान एल्किल समूह हो, अभी वहां पर तो क्या लिया, केवल एक एल्किल समूह था, एक से अधिक समान एल्किल समूह हो तो दो के लिए डाई, तीन के लिए ट्राई और चार के लिए टेट्रा प्रीफिक्स यूज करते हैं। जैसे देखो इसमें सी टू एच फाइव दो है तो इसका नाम डाई एथिल जिंक, इसमें तीन है तो ट्राई एथिल एल्यूमिनियम। थर्ड है कि एक से अधिक भिन्न समान नहीं हो, अलग अलग हो, एल्किल समूह भी हो सकते हैं, एरिल समूह भी हो, तो उनको कैसे लिखेंगे? समान होने पर तो डाई या ट्राई लिख देंगे, पर अलग अलग समूह हो तो हमेशा अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं। जो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले आता है उसको पहले लिखेंगे और जो बाद में आता है उसे बाद में लिख देंगे। जैसे देखो ये C six H five C two H five M G, एक तो है फेनिल और एक ग्रुप एथिल ग्रुप, तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले कौन सा होगा, एथिल, एथिल का ई और फेनिल का पी आता है जो बाद में आएगा, तो नाम क्या होगा, एथिल फेनिल मैग्नीशियम। फोर्थ कि यदि एल्किल या एरिल समूह में सब्स्टिट्यूएंट जुड़े हुए हों, पहले से ही कोई प्रतिस्थापी हो, तो इसमें क्या करेंगे, उनका नाम लिखने से पूर्व उनकी पोजीशन को दर्शाएंगे। जैसे हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कार्बनिक यौगिकों के नाम लिखते हैं, वन टू थ्री नंबरिंग देते हैं, तो उस नंबरिंग के आधार पर उस सब्स्टिट्यूएंट्स के पहले उसका नंबर लिखेंगे और फिर बाकी आगे वही ऑर्गेनिक ग्रुप का नाम पहले और फिर मेटल का नाम लिख देंगे। यदि एक से ज़्यादा सब्स्टिट्यूएंट हो और यदि वो समान है तो दो के लिए डाई ट्राई टेट्रा लिख देंगे, और यदि कार्बनिक मूलक भी एक से ज़्यादा है तो उनको बिस ट्रिस टेट्राकिस इस तरह से नाम देते हैं। तो देखें इसका एग्जाम्पल, देखो दो बेंजीन रिंग आपस में एमजी से जुड़ी हुई है और दोनों बेंजीन रिंग के ऊपर क्या जुड़े हुए हैं, तीन तीन सी एल पार्ट जुड़े हुए हैं। तो ये बेंजीन रिंग क्या हो गई, कार्बनिक समूह है, और कितने हैं, दो, तो इनके नाम से पहले ही क्या लगा दो, बीस। बीस का मतलब सारा पार्ट क्या है, दो है। तो देखो ये होगा बीस टू फोर सिक्स, नंबरिंग करें एमजी से तो एमजी वाले कार्बन को देंगे वन, फिर ये टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। देखो क्लोरीन की जो पोजीशन है वो एमजी के रेस्पेक्ट में टू फोर और सिक्स पर है, तो इसका नाम क्या लिखा, bis two four six tri chlorophenyl.
ये हो गया। फिर आगे क्या लिख देंगे हम, मैग्नीशियम। इस तरह से यदि कार्बनिक पार्ट दो है तो उसके नाम से पहले बिस लिख देंगे, तीन है तो ट्रिस प्रीफिक्स का यूज करते हैं। नेक्स्ट है ऐसे यौगिक जिनमें धातु परमाणु के साथ कार्बनिक व अकार्बनिक समूह जुड़े हों, दोनों ही चीजें जुड़ी हुई हों, तो इनके नामकरण में पहले कार्बनिक समूह का नाम, उसके साथ में धातु का नाम लिख देंगे और बाद में स्पेस देकर थोड़ा सा अकार्बनिक का नाम लिखेंगे। जैसे C two H five M G B R है तो इसका नाम होगा एथिल मैग्नीशियम, ये तो कार्बनिक और धातु का नाम, फिर गैप देकर क्या लिख देंगे, ब्रोमाइड। इसी तरह से ये डाई मेथिल टिन और गैप देकर डाई क्लोराइड। नेक्स्ट कि सिलिकॉन के कार्बधात्विक यौगिकों को सिलेन या सिलिकॉन हाइड्राइड का डेरिवेटिव मानते हैं और इनका नाम भी जैसा हम ऊपर लिख रहे हैं उसी तरह से लिखते हैं। कैसे कि पहले कार्बनिक का नाम और फिर सिलिकॉन को क्या लिख देंगे, सिलेन, क्योंकि इनको सिलेन का व्युत्पन्न मानते हैं। तो देखो इसका नाम होगा सी एच थ्री का होल फोर एस आई, तो चार मेथिल है तो tetra methyl silane. C H three का whole two S S I C L two, तो देखो इसका नाम हो जाएगा डाई मेथिल डाई क्लोरोसिलेन। ये सिलेन के डेरिवेटिव है, सिलिकॉन हाइड्राइड से बने हैं, तो इनको एक साथ लिख करके अंत में क्या जोड़ना है, सिलेन जोड़ देंगे। नेक्स्ट कि ऐसे कार्बधात्विक यौगिक जिनमें कार्बनिक समूह के एक से अधिक कार्बन धातु के साथ जुड़े हो, मतलब कार्बनिक समूह में सीधा केवल एक कार्बन से न जुड़कर एक से अधिक कार्बन परमाणु धातु के साथ जुड़े होते हैं, उन्हें पॉलीहेप्टो यौगिक कहते हैं। और ऐसे यौगिकों के सूत्र में कार्बनिक समूह की जो कार्बन की संख्या है उसे हैप्टिसिटी प्रीफिक्स लगाकर दर्शाते हैं। अर्थात उनके जो नाम लिखते हैं उस नाम में कार्बनिक समूह के नाम से पहले हैप्टिसिटी, हैप्टिसिटी को एच या नीटा से दर्शाते हैं। एच या नीटा के ऊपर जितने कार्बन जुड़े हुए हैं उसको लिख दिया जाता है, उससे पता चलता है कि इसकी हैप्टिसिटी कितनी है। जैसे देखो फेरोसिन का एग्जाम्पल है, इसमें साइक्लोपेंटाडाइनाइल रिंग है और बीच में क्या जुड़ा हुआ आयरन, दोनों रिंग ऊपर नीचे हैं। और देखो बंद कहाँ बना रहे हैं हम, सीधा रिंग के बीच में सर्कल में, इसका मतलब ये पाँचों कार्बन से जुड़ा हुआ है। यदि एक कार्बन पर जोड़ेंगे इसका मतलब एक से जुड़ा हुआ है और सीधा अंदर सर्कल में यदि हम बंद को दर्शाते हैं इसका मतलब पाँचों कार्बन से जुड़ा है। और इसका सूत्र लिखेंगे देखो एफ ई फिर ब्रैकेट में नीटा और नीटा के ऊपर five, C five H five का होल ट्वाइस। इसका मतलब इसकी हैप्टिसिटी कितनी हो गई, पाँच। इसका कॉमन नेम तो है फेरोसिन और आईपीएसी नाम होगा इसका डाई साइक्लोपेंटा डाइइनाइल आयरन।
या बिस साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयरन। बिस भी लिख सकते हैं या डाई भी लिख सकते हैं, बोथ आर करेक्ट. नेक्स्ट है क्रोमियम हो बीच में और दोनों ऊपर नीचे क्या हो, बेंजीन रिंग जो हो, तो मेटल देखो सीधा बेंजीन रिंग के अंदर से बॉन्ड बना रहा है, इसका मतलब छहों कार्बन से ये बंध बना रहा है। तो इसका रिप्रेजेंट करेंगे इसको सी आर ब्रैकेट में नीटा six C six H six का होल ट्वाइस, इसका मतलब हेप्टिसिटी कितनी होगी इसकी सिक्स, और इसका नाम है बिस बेंजीन क्रोमियम। देखो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, बहुत बार इसका सूत्र भी पूछा जाता है, इसे जाइसे साल्ट कहा जाता है। इसे क्या नाम देते हैं हम, जाइसेज साल्ट भी कहा जाता है। फर्स्ट ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है जो जाइसे नामक साइंटिस्ट ने खोजा था, उसके नाम पर ही इसको जाइसे साल्ट कहा जाता है। इसका सूत्र होता है P T C L three C S two C S two, और C S two C S two की हेप्टिसिटी कितनी होती है, नीटा टू। देखो इसको नीटा लिख करके क्या लिखा गया है, टू, अर्थात ये बीच में से जुड़ा रहता है। तो इसका नाम होगा neta two ethene trichloroplatinate second ion. Next है कि कार्बनिक समूह में धातु परमाणुओं के मध्य यदि कोई सेतु के रूप में ग्रुप जुड़ा हुआ हो तो उस सेतु या ब्रिज का नाम पहले लिखेंगे और उस ब्रिज के नाम से पहले क्या शब्द जोड़ देंगे, म्यू। यदि एक है तो म्यू करके ब्रिज का नाम, दो है तो डाई म्यू, तीन है तो ट्राई म्यू। इस तरह से ब्रिज के नाम को म्यू लगाकर दर्शाते हैं। जैसे एग्जाम्पल लिखा है C S three C S three aluminium, और देखो बीच में दो ब्रिज, फिर एल्यूमिनियम और C H three C S three, तो इसका नाम हो गया डाई म्यू मेथिल। फिर बाकी क्या बच गए चार, टेट्रा मेथिल डाई एल्यूमिनियम। यदि ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड पॉलीमर के रूप में हो तो पॉलीमर को कैसे पहचाने, तो पॉलीमर के रूप में होने पर उनको दर्शाने के लिए उनके नाम से पूर्व केटिना या श्रृंखलन लिख देते हैं। केटिना का मतलब क्या हो जाएगा कि जो दिया हुआ ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है वो पॉलीमर के रूप में है, उसे रिप्रेजेंट करता है, बाकी ब्रिज के रूप में इसका नाम लिख देंगे। जैसे देखो इसका नाम लिखा केटिना, फिर ब्रैकेट बना लेंगे, दो मेथिल ग्रुप ब्रिज के रूप में है तो डाई म्यू मेथिल बेरिलियम। इस तरह से हम ब्रिज ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स का नामकरण करते हैं। तो ये हमने आज इस वीडियो में ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड क्या होते हैं और इनके नामकरण के बारे में स्टडी की है। इसका सारा मैटर मैंने आपको पीडीएफ में भी सेंड किया है, उसको अच्छे से पहले एक बार नोट करेंगे या उसको पढ़ेंगे, उसके बाद इस वीडियो को सुनेंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। फिर भी कोई समस्या हो तो हम डिस्कस करते रहेंगे। Thank you.